जय माता दी दोस्तों, pujashaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है अधिक मास, जो कि फिलहाल चल रहा है। इसके बारे में काफी लोगों को जो है गलत अवधारणा होती है कि अधिक मास में जो है किसी भी प्रकार का शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। ये सबसे बड़ी गलती जो है लोग करते हैं। आज हम आपको पूरी डिटेल में बताएंगे कि अधिक मास का क्या महत्व है, किस प्रकार से ज्योतिष माध्यम से अगर देखा जाए या हमारे कर्मों को सुधारने के लिए अगर देखा जाए या अगर इस प्रकार से देखा जाए कि हमें सौभाग्य की प्राप्ति इस महीने में किस प्रकार हो सकती है, तो आप बहुत आसानी से श्री विष्णु हरि की कृपा दृष्टि प्राप्त कर सकते हैं, वो भी बहुत आसानी के साथ। इसे जो है अधिक मास को हम पहले सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि जो अधिक मास होता है वो चंद्र के कारण इसकी स्थितियां बनती हैं। तीन साल बाद इसका योग बनता है। इसी कारण अगर आप देखेंगे तो इस बार के जो नवरात्रे हैं वो जैसे पितृपक्ष हमारा समाप्त हुआ है उसके जस्ट बाद नहीं लगे हैं। अधिक मास खत्म होने के बाद जो है हमारे नवरात्र की शुरुआत होगी। अधिक मास जो है पुरुषोत्तम मास के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप हमारी प्राचीन पुस्तकों में देखेंगे तो अधिक मास का महत्व बहुत ज्यादा है, क्योंकि श्री विष्णु हरि की कृपा दृष्टि के लिए ये महीना बहुत ज्यादा मायने रखता है। कैसे करें पूजा आराधना? जो व्यक्ति एकादशी का व्रत करता है, जो गुरुवार बृहस्पतिवार के व्रत करते हैं या जो श्री विष्णु की कृपा दृष्टि प्राप्त करने के लिए अपने जीवन में खुशियों को बुलाना चाहते हैं, तो उनके लिए यह बहुत महत्वपूर्ण है। अधिक यानी अधिक, किसी भी कार्य से किया हुआ अधिक फल जब आपको प्राप्त होता है उसे अधिक मास कहा जाता है। इस मास में आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ या फिर विष्णु जी के बीज मंत्रों का जाप, इसके अलावा आप जो है श्री विष्णु के नमो नारायण का जाप करके भी बहुत अधिक जो है फलों को प्राप्त कर सकते हैं। आपके सभी प्रकार के जो पाप हैं उनको नष्ट कर सकते हैं। अधिक मास का बहुत महत्व होता है। इस मास में हमें हमारे बृहस्पति की तरफ से अगर कुंडली में कोई विशेष तौर पर योग ऐसा बैठ रहा है जिसकी वजह से हमें या तो संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है या फिर हमें जो है कन्याओं का अगर विवाह नहीं हो रहा है, तो क्योंकि कन्याओं का विवाह जो है गुरु ग्रह की कृपा दृष्टि के बाद ही उन्हें प्राप्त होता है, तो अगर उनके विवाह में बहुत ज़्यादा देरी हो रही तो अधिक मास में उन्हें जो है श्री विष्णु हरि की कृपा दृष्टि जरूर प्राप्त करनी चाहिए। इस समय पर पति पत्नी के संबंधों को सुधारने के लिए आप तुलसी दल का या तुलसी के पत्तों को जो जोड़ा होता है, दो तुलसी के ताज़े पत्ते जो है श्री विष्णु हरि के चरणों में अर्पण जरूर करें और प्रेम संबंधों की मनोकामनाओं को प्राप्त करने के लिए उनसे आप प्रार्थना करें। इस समय पर लक्ष्मी जी के व्रत भी आप करेंगे। आप जितने व्रत करेंगे, जैसे अगर आपने बृहस्पतिवार का या एकादशी का एक व्रत किया है तो उसका आपको एक हजार गुना अधिक फल प्राप्त होगा। ये जो अधिक मास होता है ये बहुत जैसे समय के बाद आता है, ये हर साल नहीं आता है। तो जब जब अधिक मास लगता है तब तब हमें हमारे जीवन में श्री विष्णु की हरि श्री विष्णु हरि की कृपा दृष्टि के लिए हमें जो है उपाय जरूर करने चाहिए।
हमें जो है उन्हें इस समय पर बेसन के लड्डुओं का भोग ज़रूर लगाना चाहिए, केले ज़रूर दान करने चाहिए इस समय पर। इस समय पर आप जितना ज़्यादा हो सके इनका नाम जपें, सुने, या फिर आप जो है नमो नारायण का जाप मन ही मन, जो मानसिक हमारी जो जाप होते हैं उसे ज़रूर करें। इससे आपके जीवन में, गृहस्थ जीवन में, आपके व्यापार में, सौभाग्य में वृद्धि होगी, क्योंकि गुरु ग्रह का प्रबल होना दैनिक कार्यों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपका गुरु ग्रह आपको शुभ फल प्रदान नहीं कर रहा है तो विष्णु जी की शरण में जाकर आप जो है जीवन की भौतिक सुख सुविधाओं को प्राप्त कर सकते हैं बहुत आसानी से। और ख़ास तौर पर क्योंकि इस महीने के बारे में कई लोगों को गलत अवधारणाएं होती हैं कि हमें इस समय पर जो है किसी भी प्रकार का जाप या दान नहीं करना चाहिए, तो ये बिल्कुल गलत है। हमें इस समय पर जितना अधिक हो सके जाप करना चाहिए। जितना अधिक आप जाप करेंगे उतना ही अधिक फल आपको प्राप्त होगा। इसका नाम ही प्राचीन शास्त्रों में इसीलिए अधिक मास रखा गया है। अधिक से अधिक जाप करिए, अधिक से अधिक ध्वनियों का जो है आप सुनिए और अपने घर में गंगा जल को ज़रूर छिड़किए। इस समय पर गौमूत्र से मिश्रित जो गंगा जल होता है वो भी बहुत ज़्यादा आपके पुण्यों को प्राप्ति कराता है। साथ ही साथ इस समय पर गाय के गोबर के जो कंडे होते हैं उसका अगर आप यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं, तो वो भी आपके जीवन में आपको बहुत ज़्यादा पुण्यों की प्राप्ति कराती है। क्योंकि नवरात्र आने वाले हैं, सभी माता रानी के जितने भी भक्त हैं उन्हें प्रसन्न करने के लिए, अपने जीवन में खुशियों की प्राप्ति के लिए तरह तरह के जो हैं व्रत करेंगे, यज्ञ करेंगे, मंत्र जाप करेंगे, बीज मंत्रों का जाप करेंगे। परंतु अगर आप अधिक मास में श्री विष्णु हरि की कृपा दृष्टि प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि श्री विष्णु की हरि कृपा दृष्टि अगर प्राप्त होगी उसके बाद ही लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि आपको प्राप्त होगी। तो आशा है आज के वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे।